हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज है मेरी यात्रा सीरीज़ का चौथा दिन और उसका पांचवा एपिसोड। पिछले एपिसोड में हम हेमकुंड साहिब की यात्रा पर गए थे और आज हम जाएंगे फूलों की घाटी की यात्रा पर। और आज ही मेरी इस सीरीज़ का ये लास्ट एपिसोड है। फूलों की घाटी की यात्रा पर जाने के लिए हम सुबह ही उठ जाते हैं और चल देते हैं फूलों की घाटी के ट्रैक पर। फूलों की घाटी जाने वाला रास्ता भी हेमकुंड साहिब जाने वाले रास्ते से ही शुरू होता है, बस थोड़ा आगे चलकर रास्ता अलग हो जाता है। घांगरिया से फूलों की घाटी का ट्रैक मात्र चार किलोमीटर का है, जो बेहद ही खूबसूरत ट्रैक है। फूलों की घाटी एक विश्व धरोहर है और यहाँ आपको हजारों प्रकार के फूल देखने को मिलते हैं। हमें ट्रैक स्टार्ट करते ही कई छोटे-छोटे फूल देखने को मिल जाते हैं। यह ट्रैक स्टार्टिंग में ही घने जंगलों और ऊंचे-ऊंचे देवदार के वृक्षों से होकर गुजरता है और थोड़ा आगे चलने के बाद हमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वालों का ऑफिस मिलता है, जहां पर हमें एंट्री करानी है। एंट्री फीस यहां पर डेढ़ सौ रुपये ली जाती है और एंट्री फ़ी का बोर्ड आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ और है कि आप अपने साथ प्लास्टिक का सामान नहीं ले जा सकते। अगर आप अपने साथ प्लास्टिक का सामान ले जाते हैं तो आपको यहाँ पर वो सभी चीज़ें काउंट करानी पड़ेंगी और अगर आप वहाँ पर कुछ चीज़ छोड़ आते हैं तो उसका सौ रुपये पर बैग आपको चार्ज देना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद हम पहुंचते हैं valley of flower के एंट्री गेट पर और यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोज़ क्लिक करते हैं और फिर शुरू कर देते हैं अपना आगे का ट्रैक। यह ट्रैक चौड़ाई में काफ़ी छोटा बना हुआ है, पर यह ट्रैक इतना खूबसूरत है कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। यहाँ पर trekking करने में रियल trekking वाली फीलिंग आती है। ट्रैक स्टार्ट करते ही हमें ये खूबसूरत नज़ारे दिखाई देने लगते हैं। सामने बर्फ़ से ढके पहाड़ अलग ही वाइब्स दे रहे थे। थोड़ी दूर चलने के बाद हमें ये खतरनाक मंजर दिखाई देता है, जिसमें हमें एक लकड़ी के फट्टे से नदी को क्रॉस करके जाना है, जो एडवेंचरस होने के साथ-साथ खतरनाक भी है। इस ट्रैक पर जाने से हमें रियल trekking वाली फीलिंग आ रही है। थोड़ी दूर चलने के बाद फिर से हमें ऐसा खतरनाक व्यू देखने को मिलता है, जहां पर दोनों साइड ऊंचे-ऊंचे पहाड़ और बीच से पुष्पावती नदी बहती दिख रही है। और फिर हम इस ब्रिज को क्रॉस करके आगे जाते हैं।
और यहीं से हमारे साथ एक ग्रुप भी साथ लग जाता है और हम आगे की ट्रैकिंग साथ में ही पूरी करते हैं। नदी क्रॉस करने के बाद यह ट्रैक घने जंगलों से होकर गुजरता है। आप देख सकते हैं कि दोनों साइड कितना घना जंगल है और यह ट्रैक एक मीडियम टाइप का ट्रैक है। जो लोग ट्रैकिंग करने के शौकीन हैं तो वो यहाँ पर आ सकते हैं। बिगनर्स के लिए यह ट्रैक काफ़ी अच्छा है। कहीं कहीं पर इस ट्रैक में खड़ी चढ़ाई है तो कहीं पर यह ट्रैक समतल है। सामने देखिए कितना घना जंगल है जहाँ से हमें होकर गुजरना है। अगर आप इस जंगल में थोड़ी देर शांत मन से बैठ जाएं तो आप सभी पक्षियों की चहचहाहट, नीचे बहती हुई नदी की आवाज़ साफ सुन सकते हैं और आप एक सुकून का अनुभव इस वैली में आकर करेंगे। यहाँ से होकर हम गुजरते हैं और थोड़ा ऊपर चलने के बाद हमें नीचे उतरना है। आगे चलने के बाद हमें वैली में घना कोहरा देखने को मिलता है। आगे चलकर फिर से हमें एक लकड़ी का बना हुआ पुल मिलता है जो खतरनाक है। इस खतरनाक पुल से क्रॉस करके हमें आगे जाना है और पुल के नीचे इतनी खतरनाक नदी बह रही है कि अगर यहाँ पर आप गिरे तो आपको नामो निशान भी नहीं मिलेगा। यह पुष्पावती नदी है जो valley of flower से होकर गुजरती है और इस पुल को क्रॉस करके हम पहुंच जाते हैं valley of flower. यह वैली तीन किलोमीटर और आगे तक फैली है और जितना आगे आप जाते हैं उतने ही खूबसूरत नज़ारे आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर चारों तरफ कोहरा होने के कारण हमें कुछ साफ दिख नहीं रहा था, पर थोड़ी देर बाद जब कोहरा साफ होगा तो आप यहाँ के नज़ारे देखकर चौंक जाएंगे। थोड़ी देर हम वहाँ पर वीडियोस और फोटोज़ क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों साइड कितने खूबसूरत फूल खिले हुए हैं और फिर हम थोड़ा आगे जाने लगते हैं। थोड़ी देर बाद जब कोहरा क्लियर होता है तो देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है। फिर हम इन खूबसूरत नज़ारों का आनंद लेते हैं और वहाँ पर फ़ोटोज़ और वीडियोज़ बंद करके उन नज़ारों का आनंद लेने लगते हैं। जब आप भी यहाँ पर आएँ तो नज़ारों का आनंद आप यहाँ पर फ़ोन साइड में रख के ज़रूर लें, क्योंकि वो जो आनंद होगा वो एक अलग ही आपको लेवल पर लेकर जाएगा। फिर हम इन खूबसूरत नज़ारों का आनंद लेने के बाद उसी दिन घर वापस निकल जाते हैं और होटल पहुंचकर अपना बैग उठाते हैं और निकल जाते हैं जोशीमठ की ओर। हम रात में जोशीमठ में स्टे करते हैं, जहां पर हम आठ सौ रुपये का रूम लेते हैं और फिर रात को खाना पीना खाकर सो जाते हैं और नेक्स्ट डे निकल जाते हैं अपने घर की ओर। दोस्तों, ये थी मेरी वीडियो सीरीज़, आपको कैसी लगी और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।